बहन को ससुराल से घर ले जा रहे भाई की निवडिया के पास सड़क हाथसे में होई दर्दनाग मौत मामला जौनपूर जिले के निवडिया थाना छेत्र के नोनारी मंडी के पास की है बताया जा रहा है कि आज सुबह ही 26 वर सियर राम सिंग गौतम अपनी बहन को उनके ससुराल कादी हद कुचैना से अपने घर ले जा रहे थें जौनपूर सिटी की ओर तब ही रास्ते में एक अनियंत्री टेंपो ने नोनारी मंडी के पास धक्का मार दी जिससे बाईक सवार 26 वर सियर युवक राम सिंग गौतम की मौके पर ही मौत हो गई साथ ही साथ उसकी 32 वर सियर बहन वा दो बच्चे भी घायल हो गए सुशना पाकर ने वडिया पोलेस मौके पर पहुची और सव को कबजे में लेकर अगरिम कारवाई में जुट गई वही भाई नीरश खुमार गौतम ने बताया कि हमारा भाई आज बहन को लेकर जा रहा था तब ही टेंपू सवार ने उन्हें धक्का मार दिया जिससे उनकी मौत हो गई इनकी मिरती हुई कौन थे आपके क्या नाम था इनका राम सिंग अच्छे कितने उम्र थे इनके चोविस साल कहां पर एक्सिडेंट हुआ है कहां पर जो हुआ है बाइए के माध्यम से कहां जा रहे थे घर कहां पर है नुए हत्सा हुआ हुआ कि आप लोगों को मालम चला कौन बता हैं कि अधिन मारे बता है कि यहां बता है कि अभी अभी थाने पर तो और जो जिसे एक्सिडेंट हुआ है किसे हुआ है पकड़ाया है पक्राया है किसे वा था आटो वाला था तकर आपको मालूम है कुछ इसकी बारे में नहीं मालूम आपका क्या नाम है प्रभासका कहां के रहने वाले हैं अभी देखिए आपके हां गटना हुई अक्सिडेंट का मामला आया है एक लोगों की मिर्थी भी हो गई और यह तिन गायल है तो यह कहा का मामला है कहां के रहने वाले थे सर चाटने वाले यह अपने दिदु को लेने आये आया थे का भी है और पीछ में तो परमारा पीसमें सब्सक्री टी갔को फोड़ा व्यां मार द के प्रॐते सेहा loro जब्हा पक्ड़ाया है यह जी वो इस टेम थाने पहने वड़िया थाना वह नाम क्या है उसका नाम नहीं रहता है इस अधर से किदर जा रहे हैं थे लोग शर्ट वाला जैस्टिंपूर के साइड में आ रहा था जा रहा है चलिए ठीक